अरटीएच बिल के विरोध में डॉक्टरों का धरना प्रदर्शन तेरहवें दिन भी जारी रहा। डॉक्टरों ने अपने स्टाफ के साथ मिलकर सड़क पर झाड़ू लगाया। विज्ञान नगर फ्लाई ओवर के नीचे करीब दो घंटे तक झाड़ू लगाकर पार्किंग व मरीजों के बैठने वाली जगह का कचरा साफ किया। डॉक्टर ने कहा कि आरटीएच बिल किसी भी सूरत में प्रैक्टिकल नहीं है। इससे बढ़िया तो जो योजना चल रही है, उसी को बेहतर किया जा सकता था। सरकार को तो पहले से ही पता है कि प्रदेश के निजी हॉस्पिटल बेहतर सेवाएं दे रहे हैं। आसपास के प्रदेशों के भी लाखों मरीज यहां इलाज के लिए आते हैं। प्रदेश में चिकित्सा क्षेत्र हजारों लोगों को रोजगार देता है। सरकार की हठधर्मिता से है सभी लोगों पर रोजगार संकट में आ गया है। डॉक्टर केवल डंग ने कहा कि कोरोना काल में सिर्फ सरकारी हॉस्पिटल ही नहीं बल्कि सभी निजी हॉस्पिटल्स की सेवा के जज्बे से ही हम उस जंग को जीतने में कामयाब हो पाए थे। सरकार अपने आरटीएच नामक काले बिल में सफेद झूठ बोल रही है। बिल लाने से अच्छा है जो योजना चल रही है उनको ही बेहतर किया जाए। वैसे भी सभी को उपचार मिल रहा है। चिरंजीवी में कोई भी डॉक्टर इलाज के लिए मना नहीं कर रहा तो इसे लाने की जरूरत ही कहाँ है। जब एक डॉक्टर करोड़ों रुपए लगाकर आधुनिक सुविधाएं सरकारी हॉस्पिटल से पहले देता है तो इसका मतलब सरकार की व्यवस्थाएं फेल हो गई। अरबों रुपए खर्च करने के बाद भी सरकार अच्छी चिकित्सा सेवा देने में सफल नहीं हुई है और अब निजी क्षेत्र में हस्तक्षेप कर प्रदेश का माहौल बिगाड़ रही है।
काला कानून वापस लो। काला बिल वापस लो। काला बिल वापस लो। चलो तेरी तानाशाही।